हेलो फ्रेंड्स, आज हम class 6 की Geography के chapter 2 Globe, latitudes and longitudes को पढ़ेंगे। इस टॉपिक की शुरुआत करते हैं एक सिचुएशन से। मान लो आपका एक फ्रेंड आपको फ़ोन करता है और कहता है कि वो एक अननोन जगह पर फंस गया है और वो चाहता है कि उस अननोन जगह पर आप पहुंचकर उसकी मदद करें। तो आप क्या करोगे? ऑब्वियसली आप अपने फ्रेंड को व्हाट्सएप पर लोकेशन शेयर करने के लिए कहोगे और एक बार आपके पास उसकी लोकेशन आ गई तो आप आराम से गूगल मैप्स की मदद से अपने फ्रेंड तक पहुंच जाओगे। अब क्वेश्चन ये है कि वो लोकेशन का मैसेज जो आपके फ्रेंड ने भेजा था, आखिर उसमें ऐसी कौन सी डिटेल्स थी? क्योंकि जिस लोकेशन पर आपका फ्रेंड फंसा हुआ था वहाँ ना तो कोई घर था, ना कोई स्कूल और ना कोई रेस्टोरेंट। बेसिकली लोकेशन शेयर करते समय हम उस जगह के लॉन्गिट्यूड्स और लैटिट्यूड्स की डिटेल भेजते हैं। अर्थ पर हर एक जगह का अपना एक यूनिक Longitude और Latitude होता है। आप अपने फ्री टाइम में गूगल मैप्स पर डिफरेंट Longitude और Latitude एंटर करके देखना, हर बार आपको एक नई लोकेशन दिखेगी। तो हमें अब Latitude और Longitude की इंपॉर्टेंस तो समझ में आ गई, बट ये Latitude और Longitude होते क्या हैं, ये समझने से पहले हमें लोकेशन से रिलेटेड एक छोटा सा कंसेप्ट समझना होगा। हम क्या करेंगे कि एक पेपर पर कुछ वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करेंगे। सभी वर्टिकल लाइंस एक दूसरे से बराबर दूरी पर हैं। इसी तरह हम कुछ हॉरिजॉन्टल लाइंस भी ड्रॉ करेंगे और ये हॉरिजॉन्टल लाइंस भी एक दूसरे से बराबर दूरी पर हैं। अब वर्टिकल लाइंस को हम नंबरिंग दे देंगे और हॉरिजॉन्टल लाइंस को हम अल्फ़ाबेट से मार्क करेंगे। अब आप देख सकते हो कि इन हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन की वजह से हम इस पेपर पर कुछ पॉइंट्स को आसानी से लोकेट कर सकते हैं और ये वो पॉइंट्स हैं जहाँ पर वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइंस एक दूसरे से इंटरसेक्ट करती हैं। जैसे कि इस पॉइंट की लोकेशन है बी टू। इसी तरह ये जो नेक्स्ट पॉइंट आपके सामने है ये है सी फोर। अगर हम ज़्यादा हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस खींच दें तो इस पेपर पर हर एक पॉइंट को हम आसानी से लोकेट कर पाएंगे। इसी सेम कंसेप्ट के थ्रू हम अर्थ की किसी भी लोकेशन को फाइंड कर सकते हैं, बट क्योंकि अर्थ गोल है इसीलिए यहाँ पर स्ट्रेट लाइंस की जगह पर पैरेलल सर्कल्स ड्रॉ करते हैं जिन्हें कहा जाता है लैटिट्यूड्स। और वर्टिकल लाइंस की जगह पर यहाँ पर नॉर्थ पोल से साउथ पोल के बीच में हम सेमी सर्कल्स ड्रॉ करते हैं और इन्हें कहा जाता है लॉन्गिट्यूड्स। तो आप अर्थ पर कहीं पर भी खड़े हों उस पोजीशन से कोई ना कोई Latitude और एक Longitude ज़रूर पास होता होगा और इस तरह हमें उस पोजीशन का Latitude और Longitude मिल जाता है और हम आसानी से उस पोजीशन को लोकेट कर सकते हैं। Latitude और Longitude को हम Globe की मदद से और आसानी से समझ सकते हैं। Globe एक्चुअली अर्थ का एक मिनिएचर मॉडल है जिसमें आप कंट्रीज़, कॉन्टिनेंट्स और ओशियंस को उनके एक्चुअल साइज़ के रेशो में देख सकते हो। हर एक Globe में आप एक चीज़ ज़रूर नोटिस करोगे कि अर्थ को सिर्फ दो ही पॉइंट से अटैच किया होता है और ये दो पॉइंट्स हैं नॉर्थ पोल और साउथ पोल। और क्योंकि ये सिर्फ इन दोनों ही पॉइंट से अटैच्ड है इसीलिए इस Globe को आसानी से घुमाया भी जा सकता है। नॉर्थ पोल और साउथ पोल को जो इमेजिनरी लाइन कनेक्ट करती है उसे कहा जाता है एक्सिस। और आप देख सकते हैं कि ये Globe अपनी एक्सिस पर ही घूम रहा है।
ठीक इसी तरह अर्थ भी अपनी एक्सिस पर रोटेट करती है सन के अराउंड घूमते समय। इसके अलावा आप यहाँ पर ये भी देख सकते हो कि अर्थ थोड़ी सी राइट हैंड साइड की तरफ झुकी हुई है। ये सेम टिल्ट आपको Globe में भी देखने को मिलता है। अर्थ की एक्सिस जो है वो बेसिकली 23.44 डिग्रीज पर टिल्टेड है। अब अगर हम Globe पर एक लाइन ड्रॉ करें कुछ इस तरह से कि ये जो लाइन है वो अर्थ को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करे, तो इस इमेजिनरी लाइन को कहा जाएगा इक्वेटर। यानी इक्वेटर वो इमेजिनरी लाइन है जो अर्थ को दो हिस्सों में बांटती है। नॉर्दर्न हाफ को कहा जाता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न पार्ट को कहा जाता है सदर्न हेमिस्फीयर। इसी तरह अगर हम इक्वेटर के पैरेलल और सर्कल्स ड्रॉ करें तो इन सर्कल्स को कहा जाएगा लैटिट्यूड्स, और इन लैटिट्यूड्स को हम डिग्रीज में मेज़र करते हैं। मेज़र कैसे करते हैं चलिए ये देखते हैं। सबसे पहले एक्सिस भी ड्रॉ कर लेते हैं, और ये एक्सिस जहाँ पर इक्वेटर के प्लेन से टच होती है वहाँ से हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे किसी भी लैटिट्यूड तक। अब ये जो एंगल बन रहा है ये एंगल रिप्रेजेंट करता है लैटिट्यूड को, क्योंकि ये एंगल 60 डिग्री है तो इसीलिए हम इस लैटिट्यूड को 60 डिग्री नॉर्थ कहेंगे। नॉर्थ इसलिए क्योंकि ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। इसी तरह सदर्न हेमिस्फीयर में भी लैटिट्यूड को मेज़र करते हैं, जैसे कि ये लैटिट्यूड 30 डिग्री का एंगल फॉर्म कर रहा है, इसीलिए इस लैटिट्यूड को 30 डिग्री साउथ कहा जाएगा। साउथ इसलिए क्योंकि ये सदर्न हेमिस्फीयर में है। इसी तरह आप किसी भी लैटिट्यूड को आसानी से मेज़र कर सकते हो। अब यहाँ पर इसी पिक्चर में हम लोग दो तीन चीज़ें और ऑब्जर्व कर सकते हैं। पहली ये कि सभी लैटिट्यूड्स जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हैं उन्हें नॉर्थ लैटिट्यूड्स कहा जाता है, और जो सदर्न हेमिस्फीयर यानी इक्वेटर के नीचे हैं उन्हें साउथ लैटिट्यूड कहा जाता है। और एक बात इसी पिक्चर में एक बात और जो आप ऑब्जर्व कर सकते हो वो ये कि जैसे जैसे एंगल बढ़ रहा है लैटिट्यूड का साइज़ भी कम हो रहा है। और हाँ, क्योंकि हम सभी एंगल्स इक्वेटर के रिस्पेक्ट में मेज़र करते हैं इसीलिए इक्वेटर को बेसिकली ज़ीरो डिग्री लैटिट्यूड भी कहा जाता है, और नॉर्थ पोल को 90 डिग्री नॉर्थ और साउथ पोल को 90 डिग्री साउथ। देखो लैटिट्यूड्स तो हज़ारों हो सकते हैं, हम थोड़ी थोड़ी दूरी पे बहुत सारे लैटिट्यूड्स बना सकते हैं, लेकिन पांच लैटिट्यूड्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ये पांच लैटिट्यूड कौन से हैं और ये बाकी लैटिट्यूड से क्यों इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी हम समझेंगे। पहला लैटिट्यूड तो आप देख ही चुके हो, ज़ीरो डिग्री लैटिट्यूड यानी इक्वेटर। दूसरा twenty three and half degree north latitude जिसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी कहा जाता है। तीसरा है twenty three and half degree south जिसे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन कहा जाता है। और चौथा है sixty six and half degree north जिसे आर्टिक सर्कल कहा जाता है। और पांचवा है sixty six and half degree south जिसे हम एंटार्क्टिक सर्कल कहते हैं। देखो वैसे तो हर एक लैटिट्यूड अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उससे हमें अर्थ की किसी भी पॉइंट को लोकेट करने में मदद मिलती है, बट ये पांच लैटिट्यूड ना सिर्फ लोकेशन की इन्फॉर्मेशन हमें देते हैं बल्कि उस पर्टिकुलर लोकेशन का क्लाइमेटिक पैटर्न क्या है ये भी हमें समझाते हैं। इसीलिए हम इन लैटिट्यूड्स को थोड़ा और डिटेल में पढ़ेंगे और ये हम पढ़ेंगे इसी चैप्टर के नेक्स्ट पार्ट में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और ऐसी ही और videos को देखते रहने के लिए Bookstawa चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching Bookstawa.